बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छह से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत विषय में भूगोल की शाखाएँ व कक्षा 12 में इंग्लिश विषय में डीप वाटर भाग तीन, रसायन विज्ञान विषय में संकुलन क्षमता एफसीसी, संकुलन क्षमता बीसीसी।
बच्चों चलते हैं हम अपने पाठ्यक्रम की तरफ। हम पढ़ रहे थे क्या? भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, जिसके प्रथम अध्याय भूगोल एक विषय के रूप में हम पढ़ रहे थे, जिसकी चर्चाएं हमने पिछले वीडियो में की, जिसमें हमने देखा कि भूगोल हमें क्यों पढ़ना चाहिए, भूगोल क्या है, भूगोल शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, भूगोल का पिता किसे कहते हैं, भौतिक भूगोल का पिता किसे कहते हैं, मानव भूगोल का पिता किसे कहते हैं, मानचित्र भूगोल का पिता किसे कहते हैं, और भूगोल एक समाकलित विषय के रूप में हमने जाना। इसी के साथ हमने पार्ट दो में देखा कि भौतिक भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान के बीच में क्या संबंध है, और जाना कि भूगोल और सामाजिक विज्ञान आपस में किस प्रकार से संबंधित है। तो इसके बाद में अब चर्चा करते हैं किसकी, भूगोल की शाखाएं यानी ब्रांच ऑफ ज्योग्राफी कौन-कौन सी है। तो बच्चों हो जाइए तैयार अपनी पाठ्य पुस्तक, नोटबुक और पेन लेके देखते हैं ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी।
प्यारे बच्चों, भूगोल की शाखाएं। भूगोल का अध्ययन एक अंतर शिक्षण विषय है, इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है। बच्चों, अंतर शिक्षण विषय क्या होता है? यदि कोई एक सब्जेक्ट यानी दूसरे सब्जेक्ट से क्या हो, क्लोजर रिलेशन हो, यानी आपस में क्या हो, परस्पर अंतर संबंधित हो, यानी किसी चीज की बात निकलकर उस दूसरे विषय में शामिल हो, तो उसे कहते हैं हम इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट। जैसे हमने देखा फील्ड ऑफ ज्योग्राफी यानी जो भूगोल के क्षेत्र। इस भूगोल के क्षेत्र में आपको बीचों बीच में एक लाइन दिखाई दे रही है, इसके नीचे जितने भी सब्जेक्ट हैं वो क्या है, आपकी भूगोल की शाखाएं हैं, ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी है। इन शाखाओं को आगे हम दो भागों में विभाजित कर देंगे। क्या उन कौन सी, भौतिक भूगोल की शाखाएं कौन सी है, मानव भूगोल की शाखाएं कौन कौन सी है, उसको अलग-अलग भागों में आगे हम देखेंगे। अभी ये समग्र रूप से पूरी की पूरी क्या है, भौतिक सॉरी भूगोल की शाखाएं हैं। इन भूगोल की शाखाओं को बाहर जो विषय दे रखे हैं, इन विषय से ये क्या है, संबंधित है, यानी आपस में यह दोनों विषय क्या है, कोरिलेटेड। जैसे आपको क्या इतिहास पढ़ रहे हो तो आपको उसमें ऐतिहासिक भूगोल की भी चर्चा होगी। आप राजनीति शास्त्र पढ़ रहे हो तो उसमें राजनीतिक भूगोल की भी चर्चा होगी। आप जननान की पढ़ रहे हो तो उसमें जनसंख्या भूगोल भी मिलेगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं तो यह क्या है, इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है। क्या, कौन, ज्योग्राफी, क्योंकि भूगोल एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका अध्ययन या जिसका समावेश कई बाकी विषयों में होता है। तो ये हुई इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट। प्रत्येक विषय का अध्ययन कुछ उपागमों के अनुसार किया जाता है। यदि आपको किसी भी सब्जेक्ट का क्या करना हो, स्टडी करनी हो, तो उसके लिए हमें कुछ उसकी क्या होना चाहिए, मेथोडोलॉजी, विधि तंत्र और कुछ उसके अप्रोच, उपागमों की जानकारी होना चाहिए। और हर सब्जेक्ट किसी न किसी उपागम या अप्रोच के आधार पे पढ़ा जाता है। तो हम ज्योग्राफी को भी दो अप्रोच के आधार पे हम जानेंगे, कौन-कौन सी, विषय वस्तुगत उपागम और दूसरा प्रादेशिक उपागम कह सकते हैं। पहले को क्रमबद्ध और दूसरे को कहेंगे हम प्रादेशिक। कितने उपागमों में बांटा, दो उपागमों में। कौन-कौन से, पहला क्रमबद्ध उपागम और दूसरा प्रादेशिक उपागम। तो देखते हैं कि ये क्रमबद्ध उपागम क्या होता है और प्रादेशिक उपागम क्या होता है। क्रमबद्ध उपागम विषय वस्तुगत भूगोल का उपागम वही है जो सामान्य भूगोल का होता है। क्रमबद्ध उपागम को सामान्य भूगोल भी जाना जाता है, यानी सामान्य भूगोल भी कहा जाता है। ये क्रमबद्ध उपागम किसने प्रस्तुत किया? कि जर्मन भूगोलवेत्ता अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट द्वारा परिवर्तित किया गया। किसके द्वारा? इस महोदय के द्वारा। इस महोदय का क्या नाम है? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट नाम है। कहाँ के रहने वाले थे? जर्मनी के रहने वाले थे। और जर्मनी कौन से महाद्वीप में आती है? यूरोप महाद्वीप के अंदर आती है। तो कहाँ के भूगोलवेत्ता हुए? जर्मन ज्योग्राफर, यानी जर्मनी के भूगोलवेत्ता ने क्या दिया? क्रमबद्ध उपागम दिया। कौन सा उपागम? क्रमबद्ध। अभी आके हम दूसरा प्रादेशिक का भी करेंगे, जिसको किसने दिया था? रिटर महोदय ने दिया था। आपने हम्बोल्ट का नाम वैसे भी सुना होगा, आपने पिछले कक्षाओं में पढ़ा हो नाइन्थ और टेंथ में कि एक दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है। इस दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के पास एक धारा बहती है, उस धारा का क्या नाम है? पेरू के पास में पेरू धारा या हम्बोल्ट की धारा। इस हम्बोल्ट की धारा का नाम इन महोदय के नाम पे ही रखा गया है। क्या? हम्बोल्ट करंट या हम्बोल्ट की धारा। अब ये क्रमबद्ध उपागम क्या होता है? क्रमबद्ध उपागम देखते हैं क्या होता है। यानी हमने किसी भी एक तथ्य को ले लिया, कोई भी आपने एक एलिमेंट ले लिया, मानो आपने एक प्राकृतिक वनस्पति ले लिया और उस प्राकृतिक वनस्पति को आप पूरे विश्व के ऊपर क्या कर रहे हो? अध्ययन कर रहे हो। यानी पूरे विश्व को आपने क्या मान लिया? एक इकाई मान लिया। ये पूरा विश्व है, इसको आपने क्या मान लिया? एक समग्र इकाई मान लिया। यानी इस पूरे विश्व के ऊपर आपको किसी एक चीज का क्या करना है? अध्ययन करना है। जैसे आपने प्राकृतिक वनस्पति देखे, ये क्षेत्र देख लिया, एशिया है, ये यूरोप है, ये अफ्रीका है, ये ऑस्ट्रेलिया, ये अंटार्कटिका है, उत्तरी अमेरिका मान लो, यानी ये महाद्वीप अलग अलग। इन पूरे महाद्वीपों में हम देख रहे हैं किसके बारे में? प्राकृतिक वनस्पति के बारे में चर्चा कर रहे हैं। देख रहे हैं कि यहाँ पे किस प्रकार की वनस्पति पाई जा रही है, कि कौन से वन पाए जा रहे हैं, कोई उष्णकटिबंधीय वन है या आर्द्र वन है, पर्णपाती वन है, शीतोष्ण वन है, कांटेदार वन है या अनूप वन है या वनांचली वन है या पर्वतीय वन है, किस या कोणदारी वन है, किस प्रकार की वनस्पति है। तो उन सभी वनस्पतियों का हम पूरे विश्व में एक साथ अध्ययन करेंगे तो ये किस प्रकार का उपागम? क्रमबद्ध उपागम। बच्चों थोड़ा सी सोचिए, थोड़ा सी दिमाग लगाइए, अपने मस्तिष्क को केंद्रित कीजिए और सोचिए कि क्रमबद्ध और प्रादेशिक उपागम में मुख्य अंतर क्या है। यदि हम पूरे विश्व का किसी एक चीज का पूरे विश्व के संदर्भ में अध्ययन किया जाए तो वो किस प्रकार का उपागम? क्रमबद्ध उपागम होगा। यानी पूरे विश्व को समग्र एक इकाई मान ली और उसमें हम अध्ययन कर रहे हैं तो किस प्रकार का उपागम? क्रमबद्ध। और प्रादेशिक उपागम क्या कहता है? प्रादेशिक कहता है कि हम एक क्षेत्र में, जैसे मान लो हमने ये ले लिया एशिया कॉन्टिनेंट, इस एशिया महाद्वीप में हम देख रहे हैं वहाँ पे स्थलाकृति कैसी है, वहाँ जलवायु कैसी है, वहाँ प्राकृतिक वनस्पति कैसी है, वहाँ मिट्टी कैसी है, वहाँ जनसंख्या कैसी है। इन सभी तत्वों का एक साथ अध्ययन कर रहे हैं तो वो कहलाएगा प्रादेशिक उपागम। देखो बच्चों, विषय वस्तुगत उपागम यानी क्रमबद्ध का दूसरा नाम है ना, एक तथ्य का पूरे विश्व स्तर पर अध्ययन किया जाता है। हमने क्या लिया? प्राकृतिक वनस्पति ली और इसके पूरे विश्व के ऊपर हम क्या कर रहे हैं? अध्ययन कर रहे हैं। क्षेत्रीय स्वरूप के वर्गीकृत प्रकारों की पहचान की जाती है। एग्जाम्पल देखो, यदि कोई प्राकृतिक वनस्पति के अध्ययन में रुचि रखता है तो सर्वप्रथम विश्व स्तर पर उसका अध्ययन किया जाएगा। किसके ऊपर? विश्व स्तर पर, पूरे विश्व, पूरे महाद्वीप दिखा दिए। A B C D E F का मतलब है पूरे के पूरे महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Asia, Europe, Africa, Australia, जो भी है उनका सबका एक साथ। फिर प्रकारात्मक वर्गीकरण करें। प्रकारात्मक वर्गीकरण का मतलब कैसे कि कहाँ पे विषुवत रेखीय वन है, कहाँ पे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, कहाँ पे कोनदारी वन है, कहाँ पे शीतोष्ण वन है, यानी वनों के अलग अलग जो प्रकार आपने देखे उनका, जैसे विषुवत रेखीय सदाबहार वन, नरम लकड़ी वाले वन, कोनदारी वन, मानसूनी वन इत्यादि की पहचान करेंगे, उनका विवेचन करेंगे तथा सीमांकन करना होगा। किसके अंदर? क्रमबद्ध भूगोल के अंतर्गत, क्रमबद्ध उपागम के अंतर्गत। तो बच्चों क्रमबद्ध या सिस्टमेटिक अप्रोच आपको अच्छी तरीके से आ गया होगा। इसको दूसरा नाम आप लिख लो, सिस्टमेटिक अप्रोच। यदि आपसे अंग्रेजी में पूछा जाए कि क्रमबद्ध को क्या कहते हैं तो सिस्टमेटिक, और प्रादेशिक को कहते हैं रीजनल अप्रोच। अब देखते हैं प्रादेशिक उपागम। प्रादेशिक उपागम किसने दिया था? अभी मैंने क्या कहा था, क्रमबद्ध किसने दिया? हम्बोल्ट ने, और उसके समकालीन भूगोलवेत्ता कार्ल रिटर ने कौन सा उपागम? प्रादेशिक उपागम। ये है आपके कार्ल रिटर महोदय। ये दोनों समकालीन है। क्या है? समकालीन है, यानी इन दोनों की मृत्यु क्या हुई? अठारह में हुई, और इसमें हम्बोल्ट का जन्म सत्रह सौ उनहत्तर में हुआ था और कार्ल रिटर का सत्रह सौ उन्यासी में हुआ था। मगर मृत्यु हम्बोल्ट की भी कब हुई? अठारह सौ उनसठ में, यानी दोनों आपस में क्या थे? दोस्त थे, फ्रेंड थे, तो यानी समकालीन थे। और ये भी कहाँ के थे? जर्मन भूगोलवेत्ता थे, यानी जर्मनी के थे।
प्रादेशिक उपागम में विश्व को विभिन्न पदान पदानुक्रमिक स्तर के प्रदेशों में विभाग विभाजित किया जाता है, यानी हायरिकल। और फिर एक विशेष प्रदेश में सभी भौगोलिक तत्वों का अध्ययन किया जाता है। हमने अपने महाद्वीपों में क्या देखा, यानी ये हमने कौन सा महाद्वीप ले लिया, एक एशिया महाद्वीप ले लिया। और इस एशिया महाद्वीप में हमने क्या देखा, विशेष प्रदेश में सभी भौगोलिक तत्वों का अध्ययन किया जाता है। यानी सभी भौगोलिक तत्व कौन से, ये सभी भौगोलिक तत्व स्थलाकृतिक, जलवायु, प्राकृतिक, वनस्पति, मिट्टी, जनसंख्या, साक्षरता, सबके सबका एक साथ अध्ययन, यानी एक प्रदेश विशेष का, प्रदेश विशेष को चुनकर उसमें सभी प्रकार के जो तत्व है उनका यदि एक साथ अध्ययन किया जाए तो वो किस प्रकार का उपागम होगा, वो प्रादेशिक उपागम कहलाएगा। ये प्रदेश प्राकृतिक हो सकते हैं, राजनीतिक हो सकते हैं या निर्दिष्ट प्रदेश भी हो सकते हैं। एक प्रदेश में तत्वों का अध्ययन समग्रता से विविधता में एकता की खोज करते हुए किया जाता है। द्वैतवाद भूगोल की एक मुख्य विशेषता है, ड्यूलिज्म, द्वैतवाद। प्यारे बच्चों, ड्यूलिज्म क्या होता है इस पे थोड़ा सा हम देखते हैं कि आप कोई भी चीज होती है, कोई भी विषय होता है तो उसमें क्या होती है, दो अवधारणाएं होती है, दो सिद्धांत होती है, दो बातें होती है, दो तर्क होते हैं। यानी एक तर्क कहता है कि ये बात सही है, दूसरा कहता है कि ये बात सही नहीं है। जैसे हमने कहा अभी क्रमबद्ध को देखा, दूसरे ने क्या, क्या देखा, प्रादेशिक को देखा। इसी प्रकार कोई कहता है कि नवनिश्चयवाद सही है तो कोई कहता है संभववाद सही है, कि भाई एक चीज उसके दूसरे के विपरीत होगी। तो इस प्रकार के वाद को क्या कहते हैं, द्वैतवाद। वहां जहां पे दो बातें प्रचलन में हो उसे क्या कहेंगे, द्वैतवाद। और भूगोल की द्वैतवाद क्या है, एक विशेषता। जैसे आपने प्रारंभ में देखा किस पे जोर दिया गया, भूगोल को एक स्वतंत्र विषय माना गया। फिर क्या कहा गया कि सिर्फ भूगोल ही, भौतिक भूगोल ही पढ़ना चाहिए। क्या कि हमें सिर्फ भौतिक भूगोल का ही अध्ययन किया जाना चाहिए, यानी मानव का कोई योगदान नहीं है इसमें, सिर्फ भूगोल ही पढ़ लो। मगर बाद में धीरे धीरे क्या हुआ कि नहीं, भौतिक भूगोल का जितना योगदान है उतना ही मानव भूगोल का भी है, तो मानव भूगोल भी पढ़ना चाहिए। इसे कहते हैं द्वैतवाद। इसका प्रारंभ से ही इस विषय में परिवर्तन हो चुका है। द्वैतवाद अध्ययन में महत्व दिए जाने वाले पक्ष पर निर्भर करता है। पहले विद्वान किस पे जोर देते थे, भौतिक भूगोल पर जोर देते थे। मानव धरातल का समाकलित भाग है, वह प्रकृति का अनिवार्य अंग है। सांस्कृतिक विकास के माध्यम से भी योगदान दिया। इस प्रकार मानवीय क्रियाओं पर बल देने के साथ ही किसका विकास हुआ, मानव भूगोल का विकास हो गया। तो क्या हो गया, ड्यूलिज्म हो गया ना।
अब देखते हैं भूगोल की शाखाएं यानी ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी। यदि आपसे पूछा जाए तो इसको मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल। मगर आपकी पुस्तक को इसको चार भागों में दिया गया है, मगर ये जो दो बीच की चीजें दी गई है, सिद्धांत, दर्शन शास्त्र, विधि और टेक्निक, ये क्या है? ये हमारी मेथोडोलॉजी है, टेक्निक है, हमारा क्या है? दर्शन है। तो इनको ना समझ के आपको क्या करना है, सिर्फ भौतिक और मानव भूगोल पे ही जोर देना है। यदि आपको बड़ा क्वेश्चन आ जाए कि भूगोल की शाखाएं बताए, तब तो आपको इनको सभी को लिखना है, मगर मुख्य तौर से किसका अध्ययन? भौतिक भूगोल और मानव भूगोल का। तो देखते हैं क्रमबद्ध उपागम के आधार पे, यानी ये जो शाखाएं हैं आपकी, किसकी? भूगोल की शाखाएं, इनको भी आपको दो आधारों पे वर्गीकरण किया गया है। किस किस के पे? क्रमबद्ध आधार पे और प्रादेशिक आधार पे। देखो, पहला है भौतिक भूगोल, फिर है सिद्धांत और दर्शन शास्त्र, तीसरा है विधि एवं तकनीक और चौथा है मानव भूगोल। इनके अलग अलग ब्रांचेज। देखो, भौतिक भूगोल में आपने पहले देखा भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, मृदा भूगोल और जल विज्ञान। कितने भागों में भौतिक भूगोल को? चार भागों में बांटा गया। भू आकृति विज्ञान, जिसमें क्या स्थल रूप, पर्वत, पठार, मैदान, जिले, नदियां, भूकंप, ज्वालामुखी, इनका अध्ययन किया जाता है। फिर जलवायु विज्ञान, जलवायु के बारे में, तीसरा मृदा भूगोल, मृदा के बारे में, और फिर जल विज्ञान। अब इस सिद्धांत दर्शन शास्त्र में देखते हैं भौगोलिक चिंतन। मैंने बताया था एक पुस्तक का नाम भौगोलिक चिंतन का विकास, इवोल्यूशन ऑफ ज्योग्राफिकल थॉट। उसमें आपने क्या जाना था? उसमें देखा था कि जो भूगोलवेत्ता है, चाहे वो अरब भूगोलवेत्ता हो, चाहे अमेरिकन भूगोलवेत्ता हो, चाहे यूरोपियन या ग्रीक भूगोलवेत्ता हो, सभी भूगोलवेत्ताओं के बारे में, उनके दर्शन के बारे में सही विस्तार से वर्णन किया गया है। तो यह हुए भौगोलिक चिंतन। सेकंड है मानव पारिस्थितिकी, यानी भू एवं मानव पारस्परिक क्रिया, यानी पृथ्वी पे मानव क्या करता है, इंटरेक्शन करता है, तो दोनों की भू और मानव की पारस्परिक क्रिया। फिर विधि और तकनीक में देखते हैं मानचित्र कला, कार्टोग्राफी, मात्रात्मक तकनीक, क्वांटिटिव टेक्निक, क्षेत्रीय सर्वेक्षण विधि, एरियल फील्ड सर्वे, भू सूचना, भू सूचना में जीआईएस, जीपीएस और एलआईएस, यानी ये चीजें आपको विधि और तकनीकी किसमें पढ़ोगे? इन दो पुस्तकों के अलावा मैंने एक और पुस्तक बताई थी, कौन सी? भूगोल में प्रयोगात्मक कार्य, उसके अंदर आप इनका अध्ययन करोगे। फिर देखते हैं मानव भूगोल। मानव भूगोल की ब्रांचेज सामाजिक और सांस्कृतिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, जनसंख्या और बस्ती भूगोल। जनसंख्या और बस्ती भूगोल को फिर दो भागों में बांटा गया, ग्रामीण और नगरीय भूगोल। फिर राजनीतिक भूगोल, फिर आर्थिक भूगोल। उसके बाद आर्थिक भूगोल को फिर अलग से इसमें कृषि भूगोल, फिर औद्योगिक भूगोल, पर्यटन भूगोल, व्यापार और परिवहन भूगोल, अवसंरचना और सेवाएं, यानी ये मानव भूगोल की शाखाएं हुई।
ये देखो आप ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी, इसको हमने एक पृष्ठ पे क्यों दिया गया है, क्योंकि इसके अंदर आप देखोगे कि जैव भूगोल, यहाँ पे आएगा इंटरफेस बायोलॉजी, यानी इंटरफेस बायोलॉजी का मतलब यह है कि ये जैव भूगोल है, ये आपस में मानव भूगोल से भी अंतर संबंधित है और किससे, भौतिक भूगोल से भी अंतर संबंधित है। आपने स्टार्टिंग में फील्ड ऑफ ज्योग्राफी देखा था, उस फील्ड ऑफ ज्योग्राफी में आपने एक चीज देखी भूगोल के क्षेत्र में, यानी यहां से वनस्पति विज्ञान से लेके और पर्यावरण भूगोल तक, यहां तक वनस्पति भूगोल, प्राणी भूगोल, मानव भूगोल और पर्यावरण भूगोल, इसे कहते हैं जीव भूगोल या बायोज्योग्राफी। ये, ये जो दोनों है ये किससे संबंधित है, ये भौतिक भूगोल से भी है और मानव भूगोल से भी है। कैसे कि जैसे मान लो भौतिक भूगोल में क्या आता है, लिथोस्फीयर, स्थल मंडल। स्थल मंडल पे कौन रहता है, मनुष्य, पादप, प्राणी। कौन रह रहे हैं, पादप रह रहे हैं, प्राणी रह रहे हैं, मानव रह रहे हैं। किस पे रह रहे हैं, भू आकृति पे। किससे क्रियाएं कर रहे हैं, मानव से क्रियाएं कर रहे हैं। तो किससे हो गए, मानव से संबंधित, मानव भूगोल से। और रह किस पे रहे हैं, भू आकृति के ऊपर। तो किससे संबंधित हो गए, भौतिक भूगोल से। तो ये इन दोनों का क्या है, इंट्राफेस है, यानी अंतर संबंधित है। इसलिए इसको हमने एक पूरे डायग्राम के साथ आपको दिखाया गया है कि इस प्रकार से इंटरफेस बायोज्योग्राफी यानी जैव भूगोल है वो भौतिक भूगोल से भी संबंधित है, इस फिजिकल ज्योग्राफी से भी, और किससे, ह्यूमन ज्योग्राफी से भी संबंधित है। इसका कनेक्शन इस प्रकार से है। इसके बाद में हम देखते हैं इसके अंदर एक एक साथ देखो, फिर फिजिकल ज्योग्राफी को अलग अलग भागों में, जियोमॉर्फोलॉजी भू आकृति विज्ञान, क्लाइमेटोलॉजी जलवायु विज्ञान, हाइड्रोलॉजी जल विज्ञान, सोइल ज्योग्राफी मृदा विज्ञान। ये किसकी शाखाएं हो गई, ये फिजिकल ज्योग्राफी यानी भौतिक भूगोल की शाखाएं होगी। बच्चों नोट कर लो। फिर देखते हैं ह्यूमन ज्योग्राफी। ह्यूमन ज्योग्राफी की शाखाएं यहाँ से हैं, सोशल ज्योग्राफी, पॉपुलेशन ज्योग्राफी या population and settlement, settlement, historical geography ऐतिहासिक भूगोल, पॉलिटिकल ज्योग्राफी पॉलिटिकल भूगोल, इकोनॉमिक ज्योग्राफी इकोनॉमिक भूगोल। इसको हमने दो भागों में बांटा था, किसको, अधिवास भूगोल को ग्रामीण और नगरीय भूगोल में। फिर इसके अंदर agriculture geography, tourism geography, infrastructure geography, industrial geography, trade and transport geography और सर्विसेज। इधर जो बायोज्योग्राफी है हमारी जैव भूगोल है, इसको हमने अलग चार भागों में बांटा, इकोलॉजी पारिस्थितिकी तंत्र, प्लांट ज्योग्राफी यानी पौधा विज्ञान, एनवायरनमेंट ज्योग्राफी यानी पर्यावरण भूगोल, और जू ज्योग्राफी यानी जंतु भूगोल।
इसके बाद में ये दो आपको टेक्निक बताई। पहली है प्रिंसिपल विधि तंत्र सिद्धांत या दर्शन, जिसमें हमने देखा भौगोलिक चिंतन का इतिहास। दूसरा देखा ह्यूमन इकोलॉजी, जिसमें लैंड और ह्यूमन का इंटरेक्शन यानी मानव और भूमि का संबंध। फिर इसमें हमने मेथड्स देखे जो किसमें पढ़ोगे, प्रैक्टिकल के अंदर। कार्टोग्राफी मानचित्र कला, दूसरा है क्वांटिटिव टेक्निक मात्रात्मक तकनीकी, तीसरा है फील्ड सर्वे, चौथा है जियो इंफॉर्मेशन यानी भू सूचनाएं। किससे प्राप्त करोगे? पहला जीआईएस से प्राप्त करेंगे, जीपीएस से प्राप्त करेंगे और एलआईएस से प्राप्त करेंगे। तो ये हुई हमारी ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी। किसके आधार पे? सिस्टेमेटिक अप्रोच के आधार पे। सिस्टेमेटिक अप्रोच मतलब क्रमबद्ध भूगोल के आधार पे। रीजनल की तो आगे आएगी, ये सिर्फ किसकी है? क्रमबद्ध भूगोल की। अब थोड़ा थोड़ा हम इनका वर्णन देख लेते हैं कि हम फिजिकल ज्योग्राफी में, जियोमॉर्फोलॉजी में क्या देखेंगे। वैसे तो आपको मैंने सब चीज़ें बता दी, फिर भी हम थोड़ा थोड़ा इनका डिस्कस कर लेते हैं। भूगोल की शाखाएं विषय वस्तुगत या क्रमबद्ध उपागम के आधार पे। कौन से आधार पे? क्रमबद्ध उपागम के आधार पे या विषय वस्तुगत। पहला भौतिक भूगोल। भौतिक भूगोल में पहला है जियोमॉर्फोलॉजी, भू आकृति विज्ञान। इसके अंतर्गत भू, ये भू आकृतियां यानी भू आकृतियां कौन सी? पर्वत, पठार, मैदान, नदी द्वारा, पवन द्वारा, सागरीय जल द्वारा, भूमिगत जल द्वारा जो भी आकृतियां बनती है उनका विकास और उनसे संबंधित प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। दूसरा है जलवायु विज्ञान। इसके अंतर्गत वायुमंडल की संरचना, क्या यहाँ से धरातल से लेके ऊपर तक वायुमंडल में कितनी परतें हैं, सुना है नाम आपने? सोमंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, इनका नाम सुना है ना? उन परतों का अध्ययन और इनमें क्या-क्या पाए जाते हैं। मौसम, जलवायु के तत्व, जलवायु के प्रकार और जलवायु प्रदेशों का अध्ययन किया जाएगा। किसमें? जलवायु विज्ञान के अंतर्गत। फिर है जल विज्ञान, ये धरातल के जल परिमंडल जिसमें समुंदर, नदी, झील और अन्य जलाशय सम्मिलित है तथा उसका मानव सहित विभिन्न प्रकार के जीवों, उनके कार्यों के प्रभावों का भी अध्ययन किया जाएगा। फिर सेकंड क्या है? मानव भूगोल। इसमें देखते हैं सामाजिक व सांस्कृतिक भूगोल। इसके अंतर्गत समाज तथा इसकी स्थानिक और प्रादेशिक गत्यात्मकता, यानी कोई भी भूगोल या समाज क्या है, स्टेटिक नहीं है, स्थिर नहीं है, उसमें क्या पाई जाएगी? गत्यात्मकता पाई जाती है। समाज के योगदान से निर्मित सांस्कृतिक तत्वों का अध्ययन किया जाएगा। फिर है जनसंख्या अधिवास भूगोल। ये ग्रामीण और नगरीय क्षेत्रों में कितनी जनसंख्या हो रही है वृद्धि, उसका वितरण क्या है, उसका घनत्व क्या है, उसका लिंग अनुपात क्या है और उसका प्रवास यानी माइग्रेशन और उसकी ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, व्यावसायिक संरचना, मतलब कितने लोग किस किस कार्यों में लगे हुए हैं आदि का अध्ययन करता है। जबकि अधिवास भूगोल में ग्रामीण तथा नगरीय अधिवासों के वितरण प्रारूप, तथा उनकी विशेषताओं का अध्ययन किया जाता है। फिर देखते हैं आर्थिक भूगोल। ये मानव की आर्थिक क्रियाएं, मानव की आर्थिक क्रिया कौन सी? प्राथमिक क्रियाएं, द्वितीय क्रियाएं, तृतीय क्रियाएं। देखते हैं कि प्राथमिक क्रियाओं में मनुष्य क्या करता है? लकड़ी काटता है, खनन करता है, मछली पकड़ता है, कृषि करता है, पशुपालन करता है। द्वितीयक में क्या है? विनिर्माण उद्योग करता है। तृतीयक में क्या है? व्यापार करेगा, परिवहन करेगा, संचार करेगा, सेवाएं करेगा। ये इस प्रकार की क्रियाएं किसमें? आर्थिक भूगोल में। कृषि, उद्योग, पर्यटन, व्यापार, परिवहन, अवस्थापना तत्वों तथा सेवाओं का अध्ययन किया जाता है। फिर है ऐतिहासिक भूगोल। ये उन ऐतिहासिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है जो क्षेत्र को संगठित करती है। प्रत्येक प्रदेश वर्तमान स्थिति में आने के पूर्व ऐतिहासिक अनुभवों से गुजरता है। भौगोलिक तत्वों में भी सामयिक परिवर्तन होते रहते हैं। इसी की व्याख्या ऐतिहासिक भूगोल का क्या है? देह है, उद्देश्य है। फिर है राजनीतिक भूगोल, पॉलिटिकल ज्योग्राफी। ये क्षेत्र को राजनीतिक घटनाओं की दृष्टि से देखता है। सीमाओं तथा निकटतम पड़ोसी इकाइयों के मध्य भूवैन्यासिक संबंध, निर्वाचन क्षेत्र, परिसीमन, चुनाव परिदृश्य का विश्लेषण करता है। साथ ही जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार को समझने के लिए सैद्धांतिक रूपरेखा विकसित करता है। कैसे? जैसे मान लो आपको क्या है, आपके क्षेत्र में क्या हो रहे हैं, इलेक्शन हो रहे हैं। अब कोई इलेक्शन में कैंडिडेट खड़ा है तो उसको सबसे पहले जानना क्या हो सके, उसको ये जानना हो सके कि इस क्षेत्र में कितने मतदाता है, उन मतदाताओं के हिसाब से क्या होगा, इलेक्शन होगा। तो इन चीज़ों की जानकारी किसमें, पॉलिटिकल ज्योग्राफी में। क्या कह रहा है, परिदृश्य का परिसमन और चुनाव का विश्लेषण करता है और राजनीतिक व्यवहार को समझने के लिए सैद्धांतिक रूपरेखा का विकसित करता है या निर्धारित करता है। अंतरापृष्ठ जैव भूगोल। अब कौन सी जीव भूगोल, मैंने कहा था ना बायोलॉजी इंटरफेस है, किसके साथ, फिजिकल ज्योग्राफी व ह्यूमन ज्योग्राफी के साथ। भौतिक भूगोल और मानव भूगोल के अंतरापृष्ठ के फलस्वरूप क्या हुआ, जीव भूगोल का अभ्युदय हुआ। किसके साथ, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल के इंटरफेस के साथ। इसके अंतर्गत निम्नलिखित शाखाएं आएगी, कौन कौन सी, पारिस्थितिकी भूगोल, पादप भूगोल, पर्यावरण भूगोल और प्राणी भूगोल। किसमें, जैव भूगोल में। जीव भूगोल इसमें पशुओं और उनके निवास क्षेत्र के स्थानिक स्वरूप, भौगोलिक विशेषताओं का अध्ययन होता है। दूसरा है वनस्पति भूगोल, प्राकृतिक वनस्पति उसके निवास क्षेत्र में स्थानिक प्रारूप का अध्ययन करता है।
पारिस्थितिकी विज्ञान, इसमें प्रजातियों के निवास स्थिति क्षेत्र का अध्ययन किया जाता है। पर्यावरण भूगोल, संपूर्ण विश्व में पर्यावरणीय प्रतिबोधन के फलस्वरूप पर्यावरणीय समस्याओं जैसे भूमि ह्रास, प्रदूषण, संरक्षण की चिंता आदि का अनुभव किया जाता है, जिसके अध्ययन हेतु इस शाखा का विकास हुआ पर्यावरण भूगोल। जैसे आप देखते हो कि ज्वलंत समस्याएं कौन सी है, जलवायु परिवर्तन, ओजोन रिक्तीकरण, ओजोन डिप्लेक्शन यानी ओजोन में छेद होना, green house effect, acid rain, इन सब का अध्ययन किसके अंदर? पर्यावरण भूगोल के अंदर। इसलिए किस शाखा का विकास? पर्यावरण भूगोल की शाखा का विकास हुआ है। अब देखते हैं भूगोल की शाखाएं किसके आधार पे? प्रादेशिक आधार पे। अभी तक हमने किस पे देखा? क्रमबद्ध के आधार पे। उसको हम क्या करते हैं, एक बार रिकॉल कर लेते हैं, समराइज करते हैं कि हमने कितने प्रकार से पढ़ा। दो प्रकार से पढ़ा। कौन कौन से? क्रमबद्ध आधार पे और प्रादेशिक आधार पर। प्रादेशिक आधार की चर्चा क्या करेंगे, अब करेंगे हम। यानी इससे पहले हमने क्या देखा, क्रमबद्ध आधार पे भौतिक भूगोल की शाखाएं, जिसमें हमने भौतिक भूगोल, सिद्धांत और दर्शन, विधि और तकनीक और मानव भूगोल। भौतिक भूगोल में हमने देखा भूआकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान, मृदा विज्ञान। मानव भूगोल में हमने देखा सांस्कृतिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, परिवहन भूगोल, कृषि भूगोल, औद्योगिक भूगोल, पर्यटन भूगोल, चिकित्सा भूगोल, इनके बारे में देखा। दर्शन में हमने देखा भौगोलिक चिंतन का विकास देखा और भूमि और मानव के बीच इंटरेक्शन, अंतःक्रिया देखी। तकनीकी के अंदर हमने देखा कार्टोग्राफी, मानचित्र कला देखी। उसके बाद में हमने फील्ड सर्वे देखा। उसके बाद में हमने जियो इन्फॉर्मेशन भू सूचनाएं देखी, जिसमें हमने जीआईएस, जीपीएस और एल आई सी का अध्ययन किया। अब देखते हैं हम भूगोल की शाखाएं प्रादेशिक उपागम के आधार पे। देखो, प्रादेशिक अध्ययन और क्षेत्रीय अध्ययन को हम सबसे पहले क्या करते हैं, तीन भागों में बांटते हैं। जैसे मान लो आपको एक चीज बताता हूं मैं आपको, यदि आपको क्या करना है, कहीं भी किसी भी योजना को क्या करना हो, इम्प्लीमेंट करना हो, लागू करना हो, तो हम क्या करते हैं, जैसे मान लो किसी ब्लॉक में या किसी डिस्ट्रिक्ट में या किसी स्टेट में क्या होती है, योजनाओं का निर्माण होता है। पहले पंचवर्षीय योजना चलती थी, अब नीति आयोग चलने लग गया। नीति आयोग क्या करता है, उस क्षेत्र की क्या पता करता है, जनसंख्या कितनी है, संसाधन कितने हैं, जनसंख्या और संसाधनों का संतुलन है या नहीं। यदि जनसंख्या और संसाधनों का संतुलन नहीं है तो उस क्षेत्र में जो संसाधनों की कमी है उसके लिए क्या करता है, बजट पारित करता है। उस बजट में कहता है इस मद पे इतना खर्च होना चाहिए, इस मद पे इतना खर्च होना चाहिए। वो सब चीज़ें क्या करते हैं, वहाँ से डिलीवर्ड करते हैं। फिर वो क्या करते हैं, एक स्टेट में आती है, स्टेट देखता है कौन सा क्षेत्र विकसित है, कौन सा पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, जो पिछड़े हुए क्षेत्र में उन योजनाओं को ज़्यादा लागू करता है। अब उन योजनाओं को लागू करेगा तो उसके क्या बनाएगा? उसके तीन रूप बनाएगा, वृहद स्तर, मध्यम स्तर और छोटे स्तर वाले, यानी तीन भागों में उसको योजनाओं को इंप्लीमेंट करने के लिए क्या करेगा? लागू करेगा। कैसे? स्थूल, मध्यम और सूक्ष्म, यानी स्थूल प्रादेशिक अध्ययन, मध्यम प्रादेशिक अध्ययन और सूक्ष्म प्रादेशिक अध्ययन। इस प्रकार से ये क्या करता है? प्रादेशिक अध्ययन करता है। फिर इसका प्रादेशिक विकास कितना हुआ या नहीं हुआ उस प्रदेश में जो हमने योजनाएं लागू की गई उसका, फिर उसका विश्लेषण यानी उसका एनालिसिस, और फिर योजना को देखते हैं किसमें बांट के, देश को ग्रामीण भाग में बांट के और शहरी योजना में बांट के। तो ये हुई हमारी क्या, प्रादेशिक उपागम के आधार पे भूगोल की शाखाएं। कौन कौन सी? पहले क्या किया इसने? प्रादेशिक अध्ययन या क्षेत्रीय अध्ययन, जिसमें इसने स्थूल, मध्यम और सूक्ष्म किया। फिर प्रादेशिक विकास, फिर प्रादेशिक विश्लेषण और प्रादेशिक योजना, जिसमें इसने देश, ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में बांटा। प्रादेशिक उपागम पर आधारित भूगोल की शाखाएं कौन कौन सी? वृहद, लार्ज, मीडियम और स्मॉल, तीन भागों में बांटा, लार्ज, मीडियम और स्मॉल। ग्रामीण इलाके नियोजन और शहर और नगर नियोजन सहित प्रादेशिक नियोजन किसमें भागा था? रूरल और अर्बन के अंदर। प्रादेशिक विकास यानी रीजनल डेवलपमेंट और उसका फिर एनालिसिस, एनालिसिस यानी विवेचना। प्रादेशिक विवेचना विश्लेषण दो ऐसे पक्ष हैं जो सभी विषयों के लिए क्या है, उभयनिष्ठ और सर्वनिष्ठ है। कैसे? यानी आप कोई भी कार्य करते हो तो उस पे लास्ट में क्या करते हो, उसका विश्लेषण करते हो कि भाई वो चीज़ हमारे लिए कितनी तार्किक है, कितनी लागू हुई या नहीं हुई, जो चीज़ हमें जहाँ डिलीवर करनी थी वो चीज़ वहाँ पे पूछी या नहीं। लास्ट में उसकी क्या किया जाता है, विवेचना या विश्लेषण। जैसे आप निबंध लिखते हो तो लास्ट में क्या लिखते हो, कंक्लूजन, उपसंहार लिखते हो ना, उस प्रकार से विवेचना और विश्लेषण है। दर्शन, दर्शन में हमने क्या देखा, भौगोलिक चिंतन देखा, भूमि और मानव के बीच में अंतःक्रिया देखी। विधि तंत्र में हमने क्या देखा, सामान्य और संगणना आधारित मानचित्र, क्वांटिटिव टेक्निक देखी, फील्ड सर, फील्ड एरिया मेथड देखे। भू सूचना में हमने दूर संवेदन, भौगोलिक सूचना तंत्र और वैश्विक स्थिति देखी। इस प्रकार से हमने क्या किया, भूगोल की शाखाओं के बारे में अध्ययन किया। यानी यदि बच्चों इस पर्सन के आने की आपके ज़्यादा उम्मीद है कि ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी कौन सी है और भूगोल की शाखाओं का वर्णन करो, तो आप इस प्रकार से आप डायग्राम बना के पूरे भूगोल की शाखाओं के बारे में बता सकते हो। और ये साथ साथ ये भी बता सकते हो कि किस भूगोल में किसके बारे में अध्ययन किया जाता है। तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आएगा आया होगा ब्रांचेज ऑफ ज्योग्राफी। तो इस वीडियो को आप अपनी नोटबुक में नोट करते रहिए इसके बारे में, और हम मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक बने रहिए मेरे साथ। Thank you.
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में इंग्लिश विषय में डीप वाटर भाग तीन।
बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं डीप वाटर और हमने जाना कि लेखक के दिल में भय बैठ गया है पानी को लेकर, और इसी कारण से वो जब भी फिशिंग ट्रिप्स पे जाता था या स्विमिंग करना चाहता था तो क्या होता था, उसकी वो जो सारी ये ट्रिप्स थी ना वो ख़राब हो जाती थी और लेखक को वो जो आनंद था वो नहीं मिल पाता था पानी के अंदर खेल कूद करने का। चलो अब जानते हैं कि लेखक किस प्रकार से इस पानी के डर से बाहर आया। करते हैं बच्चों इस चैप्टर के तीसरे भाग की शुरुआत। I used every way I knew to overcome this fear. इस फियर से, इस फियर पे विजय पाने के लिए मैंने हर वो तरीका इस्तेमाल किया जो मैं जानता था। But it held me firmly in its grip. पर इस डर ने मजबूती से मुझे अपनी पकड़ में रखा हुआ था। फाइनली वन अक्टूबर, आखिरकार एक अक्टूबर के दिन I decided to get an instructor and learn to swim. मैंने फैसला किया कि मैं एक क्या लूँगा, एक इंस्ट्रक्टर लूँगा, एक प्रशिक्षक लूँगा और फिर मैं सीखूँगा स्विम करना यानी कि तैरना। I went to a pool and practiced five days a week. मैं एक पूल में गया और मैं उस पूल के अंदर प्रैक्टिस करता, अभ्यास करता एक हफ्ते के पाँच दिन, एन आवर ईच डे, और उन पाँचों दिन एक एक घंटा मैं रोज़ अभ्यास करता था। The instructor put a belt around me. उस प्रशिक्षक ने मेरी कमर के आसपास एक बेल्ट बाँध दी थी। A rope attached to the belt went through a pulley that ran on an overhead cable. अब ये जो रोप थी वो जुड़ी हुई थी उस बेल्ट से जो कि जाती थी एक पुली पर एक ओवरहेड केबल तक। He held on to the end of the rope. और वो जो इंस्ट्रक्टर था, प्रशिक्षक था, वो क्या करता था, उस रोप के एक सिरे को पकड़े रखता था। And we went back and forth. और इसी प्रकार से हम क्या करते थे, हम आगे पीछे जाते थे। तो बच्चों यहाँ पे जो एक शब्द हमने देखा है उसे रिवाइज करते हैं। देखिए पहला ही शब्द है फर्मली, मतलब मजबूती से। Back and forth across the pool hour after hour. हम क्या करते थे, आगे पीछे होते थे उस पूल से घंटे दर घंटे, डे आफ्टर डे, दिन ब दिन, वीक आफ्टर वीक, हफ्ते दर हफ्ते। On each trip across the pool a bit of the panic seized me. और हर बार जब मैं ये ट्रिप करता था, यानी कि उस पूल को पार करने की कोशिश करता था, तो एक थोड़ा सा जो पैनिक था, घबराहट थी, वो क्या कर लेती थी, मुझे पकड़ लेती थी। Each time the instructor relaxed his hold on the rope हर बार जब वो प्रशिक्षक रिलैक्स करता था, यानी कि ढीला छोड़ता था अपनी पकड़ को उस रोप की, I went under, तो मैं पानी में जाता था। Some of the old terror returned and my legs froze. जो थोड़ा सा वो पुराना डर था वो वापस आ जाता था और मेरे पैर जम जाते थे। It was three months before the tension began to slacken. और फिर क्या हो गया, लेखक ने बताया कि लगभग तीन महीने हो गए जब ये जो टेंशन था, ये जो तनाव था, वो क्या होने लगा, कम होने लगा। Then he taught me to put my face under water and exhale. उसके बाद उस प्रशिक्षक ने मुझे सिखाया कि किस प्रकार से पानी के अंदर मुंह डालना है और सांस छोड़नी है। And to raise my nose and inhale. और फिर उसने मुझे सिखाया कि किस प्रकार से मुझे नाक ऊंची करनी है और सांस लेनी है। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या हमने शब्द पढ़े हैं, देखिए रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है पैनिक, मतलब घबराहट। सीज्ड यानी कि पकड़ लेना। रिलैक्स्ड मतलब ढीला या फिर नरम। टेंशन मतलब तनाव। स्लैकन यानी कि कम होना। I repeated the exercise hundreds of time, और मैं दोहराता था, रिपीट करता था मतलब दोहराता था इसी अभ्यास को कई सौ दफ़ा। Bit by bit I shed part of the panic. धीरे धीरे मैंने उस घबराहट का हिस्सा क्या करने लगा, शेड करने लगा, यानी मैं उसे गिराने लगा। That seized me when my head went under water. और वही वो घबराहट थी बच्चों जो मुझे पकड़ लेती थी जब मेरा सर पानी के अंदर जाता था। Next he held me at the side of the pool and had me kick with my legs. और फिर मेरे प्रशिक्षक ने क्या किया, उसने मुझे पकड़वाया एक पूल का एक सिरा और फिर उसने मुझे कहा कि मैं पैरों से पानी को मारूं। For weeks I did just that. कई हफ्तों तक मैंने केवल वही किया। At first my legs refused to work. शुरुआत में मेरे कामों ने तो, मेरे जो टांगे थी उन्होंने तो काम करने से ही मना कर दिया। बट दे ग्रेजुअली रिलैक्स्ड. पर फिर जो मेरे पैर थे वो धीरे धीरे एकदम रिलैक्स होने लगे। And finally I could command them. और आखिरकार मैं अपने पैरों को नियंत्रित कर सकता था। Thus piece by piece he built a swimmer. तो इस प्रकार से वो जो मेरा प्रशिक्षक था उसने टुकड़े टुकड़े करके एक स्विमर, एक तैराक बना दिया था। And when he had perfected each piece, और जब उस प्रशिक्षक ने परफेक्ट कर दिया, निपुण कर दिया हर टुकड़े को, he put them together into an integrated whole. तब उस प्रशिक्षक ने उन सारे टुकड़ों को एक एकीकृत किया, एक पूरा तैराक, एक अच्छा तैराक बनाने के लिए। इन अप्रैल ही सेड, तो अप्रैल में वो जो प्रशिक्षक थे उन्होंने कहा, नाउ यू कैन स्विम, अब तुम तैर सकते हो। Dive off and swim the length of the pool, crawl stroke. तो बच्चों क्या बोला प्रशिक्षक ने कि तुम अब गोता लगाओ और इस पूरे पूल की जो लेंथ है ना, लंबाई है, वहाँ तक तैरो और तुम्हें क्रॉल स्ट्रोक से तैरना है। क्रॉल स्ट्रोक क्या होती है बच्चों? एक तरह की तैरने की पोजीशन होती है, जैसे कि धीरे धीरे तैरना। I did, मैंने ऐसा ही किया। द इंस्ट्रक्टर वॉज फिनिश्ड. अब जो प्रशिक्षक था उसका काम समाप्त हो गया था। तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है ग्रेजुअली, मतलब धीरे धीरे। कमांड मतलब नियंत्रण करना। परफेक्टेड यानी कि निपुण किया। इंटीग्रेटेड यानी एकीकृत। डाइव मतलब गोता लगाना। क्रॉल स्ट्रोक मतलब धीरे धीरे तैरना। But I was not finish. अब मेरे जो प्रशिक्षक का काम था वो तो समाप्त हो गया था, पर मेरा काम समाप्त नहीं हुआ था। I still wondered if I would be terror stricken when I was alone in pool. मैं अभी भी ये सोचता था, कल्पना करता था कि क्या अभी भी मैं बहुत अधिक भयभीत रहूँगा अगर मैं पूल में अकेला हूँ तो। I tried it, और मैंने ऐसा ही कुछ करने की कोशिश की। I swam the length up and down, और फिर मैंने क्या किया, आगे पीछे उस पूरी पूल की लेंथ तक तैरना शुरू किया। Tiny vestiges of the old terror would return. जो थोड़े से अवशेष थे पुराने उस भय के, वो वापस लौटे। But now I could frown and say to the terror. पर अब मैं क्या कर सकता था, मैं अपनी त्योरियाँ चढ़ा सकता था और उस भय से बोल सकता था। ट्राइंग टू स्केयर मी, तुम मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो। Well here's to you, look, ये तुम्हारे लिए है, देखो। And off I'd go for another length of the pool. और फिर मैं वापस से तैरना शुरू कर देता था उस पूल की पूरी लेंथ तक। This went on till July. ऐसा ही चलता रहा जुलाई तक। But I was not satisfied, पर मैं संतुष्ट नहीं हुआ था। तो बच्चों इन चारों शब्दों के हम मीनिंग्स रिवाइज करेंगे। देखिए सबसे पहला है वंडर्ड, मतलब सोचा या फिर कल्पना की। टेरर स्ट्रिकन मतलब बहुत अधिक भयभीत। वेस्टेजेस मतलब अवशेष या फिर निशान। फ्राउन मतलब त्योरी चढ़ाना। I was not sure that all the terror had left. मैं इस बात के लिए निश्चित नहीं था कि सारा जो डर था वो जा चुका था। So I went to Lake Wentworth in New Hampshire. इसी कारण से मैं गया लेक वेंटवर्थ तक, जो कि कहाँ पे थी, न्यू हैम्पशायर में थी।
Dived off a dock at Triggs Island और फिर मैंने क्या करता था? मैं डाइव ऑफ करता था, यानी मैं गोता लगाता था एक डॉक पर जो कहाँ था? ट्रिग्स आइलैंड पे था। And swam two miles across the lake to Stamp Act Island और फिर मैं एक और जगह वहाँ पे तैर के आया। कौन सी थी वो? मैं दो मील तैरा एक लेक के जो थी स्टैम्प एक्ट आइलैंड पर। यानी कि भाई लेखक संतुष्ट नहीं हुआ था, इसलिए वो जगह जगह जाके तैरना शुरू करा उसने। I swam the crawl breast stroke side stroke and back stroke तो बच्चों ये देखिए, मैंने तैरा कैसे? Crawl stroke breast stroke side stroke and back stroke मतलब ये तरह तरह की स्थितियाँ हैं जिसके द्वारा एक तैराक पानी में तैरता है। Back stroke side stroke breast stroke ये सब तैरने की स्थितियाँ हैं। और मैंने हर इस तरीके से तैरा। Only once did the terror return केवल एक बार वो भय वापस आया। When I was in the middle of the lake जब मैं एक लेक के मध्य में था I put my face under and saw nothing तब मैंने क्या किया, अपना जो चेहरा था वो पानी में डाला और मुझे कुछ नहीं दिखा। बट बॉटमलेस वाटर सिवाय एक बॉटमलेस यानी कि बिना तले के पानी के। तो बच्चों यहाँ पे क्या शब्द हैं देखिए, सबसे पहला है सेटिस्फाइड यानी कि संतुष्ट हुआ। फिर है मिडल यानी कि मध्य। The old sensation return in miniature अब वही जो पुराना सेंसेशन था, भावना थी, वो मिनिएचर में मतलब छोटे से आकार में लौट आई। I laughed and said और फिर क्या किया? भाई मैं इस बार भयभीत नहीं हुआ। इस बार वो जो भावना थी जो वापस लौटी थी ना, उस भावना के लिए मैं हंसा और मैंने कहा well mister terror what do you think you can do to me और मैंने क्या कहा कि भय, तुम मेरे साथ क्या कर सकते हो? It fled and I swam on और तब वो जो भय था वो भाग गया और मैं तैरता रहा। Yet I had residual doubts पर फिर भी मेरे अंदर शेष संदेह बाकी थे। At my first opportunity I hurried west पहले ही अवसर पर मैं वेस्ट गया। Went up the Titan to Conrad Meadows और फिर मैं गया टाइटन पे कॉनराड मेडोज मेडोज कौन होते हैं? घास के मैदान वहाँ तक। Up the Conrad Creek Trail to Meaday Glacier and camped in the high meadow by the side of warm lake. तो बच्चों, लेखक बता रहा है कि किस प्रकार का उसने मार्ग लिया एक वार्म लेक के पास जाने के लिए। पहले लेखक गया टाइटन, वहाँ से गया कॉनराड मेडोज और फिर ये जो कॉनराड क्रीक ट्रेल है ना, वहाँ से वो गया मैडे ग्लेशियर तक और वहाँ पर उसने क्या लगाया, एक शिविर लगाया ऑन हाई मेडो, ऊँचे जो घास के मैदान थे वहाँ पर, और वो घास के मैदान थे एक गर्म लेक के पास में।
तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या हमने मीनिंग्स पढ़े हैं देखिए। सबसे पहला है सेंसेशन यानी कि भावना। फिर है मिनिएचर मतलब छोटे आकार में। फ्लेड मतलब भाग गया। रेजिडुअल मतलब शेष। डाउट्स मतलब संदेह और अपॉर्चुनिटी मतलब अवसर। मेडोज मतलब घास का मैदान। The next morning I stripped. अगली सुबह मैंने क्या किया? आई स्ट्रिप्ड मतलब मैं नग्न हुआ, मैंने अपने कपड़े उतारे, डाइव्ड इनटू the lake और मैंने उस लेक में गोता लगाया। And swam across to the other shore और उस लेक के दूसरे किनारे पर तैर के गया। एंड बैक और तैर के वापस भी आया। Just as Doug Corpen used to do, बिल्कुल वैसे ही जैसे डग कॉर्पन करा करते थे। आई शाउटेड विद जॉय और फिर मैं चिल्लाया आनंद के साथ। And Gilbert Peak return the echo और वो जो गिलबर्ट पीक थी ना, उसने वही गूंज को वापस लौटा दिया। I had conquered my fear of water, मैंने विजय प्राप्त कर ली थी पानी के उस डर पर। The experience had a deep meaning for me, ये जो पूरा अनुभव था इसका एक बहुत गहरा मतलब था मेरे लिए। As only those who have known stark terror, बिल्कुल उसी प्रकार से कि जिस प्रकार से दूसरे लोग जो उस कठोर भय को जानते हैं, कड़े भय को जानते हैं, and conquered it can appreciate, और केवल वही लोग जिन्होंने उस डर पे विजय हासिल की है वही लोग उस बात की क्या कर सकते हैं, सराहना कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या मीनिंग्स हैं देखिए। सबसे पहला है स्ट्रिप्ड मतलब नग्न। फिर है शाउटेड यानी कि चिल्लाया। जॉय मतलब आनंद। इको यानी कि गूंज। कॉन्कर्ड मतलब विजय प्राप्त की। एक्सपीरियंस मतलब अनुभव। In death there is peace, मृत्यु में भी एक शांति है। There is terror only in the fear of death as Roosevelt knew when he said. तो बच्चों लेखक बता रहा है कि डेथ के अंदर क्या है, एक शांति है और भय है केवल मृत्यु के डर के अंदर। और जिस प्रकार से रूजवेल्ट जानते थे और उन्होंने कहा था, all we have to fear is fear itself, हमें केवल डरने की ज़रूरत है केवल डर से। Because I had experienced both the sensation of dying and the terror that fear of it can produce, the will to live somehow grew in intensity. तो बच्चों लेखक बता रहा है कि चूंकि मैंने अनुभव किया था इन दोनों सेंसेशंस को, दोनों भावनाओं को, कौन सी, मरने की और डर की, और कैसे डर की, जो एक भय प्रोड्यूस कर सकता है, एक भय उत्पन्न कर सकता है, इसी कारण से जो विल थी यानी इच्छा शक्ति थी जीने की, उसकी जो इंटेंसिटी थी, जो तीव्रता थी, गहनता थी, वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी।
At last I felt released, free to walk the trails and climb the peaks and to brush aside fear. और आखिरकार मैं क्या हो गया? मैं मुक्त हो गया और मैं आज़ाद था चलने के लिए ट्रेल्स पर, पगडंडियों पर और चढ़ने के लिए पीक्स पर, शिखर पर। और क्या कर सकता था मैं? मैं ब्रश असाइड कर सकता था, नज़रअंदाज कर सकता था डर को। तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या मीनिंग्स हमने देखे हैं, देखिए। सबसे पहला है अप्रिशिएट, मतलब सराहना करना। फिर है सेंसेशन, मतलब भावना या फिर अनुभव। इंटेंसिटी मतलब तीव्रता या फिर गहनता। ट्रेल्स मतलब पगडंडी, पीक्स मतलब शिखर और ब्रश असाइड यानी कि नज़रअंदाज करना। तो बच्चों अब मिलेंगे अगले वीडियो में और करेंगे हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में रसायन विज्ञान विषय में संकुलन क्षमता एफसीसी, संकुलन क्षमता बीसीसी।
आज के क्लास में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे किसके बारे में, एफसीसी के बारे में, एफसीसी की संकुलन क्षमता के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, जैसा कि आपको पता है कि सर एफसीसी क्या होता है। एफसीसी का मतलब होता है फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका। अब उसमें क्या होगा कि सर जो ये क्यूब होगा ना, उसमें क्या होगा कि कोनों पर तो एक एक अवयवी कण उपस्थित होगा ही होगा, साथ में हर फलक के केंद्र पर एक अवयवी कण उपस्थित होगा। इसका मतलब ये हो गया कि सर आठों कोनों पर तो प्रभाव है ही सही अवयवी कणों का, वो कितना रहेगा, एक बटा आठ गुणा आठ, और साथ में यहाँ पे फलक के केंद्र पर कितना होता है, एक का एक बटा दो होता है, छह है तो कितने हो जाएंगे यहाँ पे तीन, तीन प्लस एक। आपने देखा था कि जो एफसीसी है उसमें जो प्रभावी कणों की संख्या है कितनी आती थी भाई मेरे, चार आती थी। अच्छा जी, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सर आठों कोनों पर उपस्थित है, फलकों पर भी उपस्थित है। तो मैं काम करता हूं कि सिर्फ एक फलक को लेकर के चलता हूं। जैसा कि मैं इस वाले फलक को यदि लेकर के चल लूं तो वहां पे मैं एक नाम दे देता हूं, यहाँ पे इसको बी दे दिया, इसको यहाँ पे मैं सी दे देता हूं, इसको बोल देता हूं यहाँ पे ए है, ठीक है जी। अब जैसे ही आप यहाँ पे देखते हैं ना तो आप बोलेंगे सर पहले तो इनका जो ओरिजिनल डायग्राम है ना वो बनाइए। कैसे? क्योंकि सर जहां पे आप, आपने जो पॉइंट किया हुआ है ना वहां पे तो क्या है अवयवी कणों के केंद्र उपस्थित हैं, अवयवी कण, अवयवी कण जो है वहां पे उपस्थित नहीं है पूरा का पूरा, वहां तो केंद्र है। अवयवी कण जो उपस्थित होगा वो शायद इस तरह से होगा। पहला अवयवी कण यहाँ पे जो रहेगा इस प्रकार से, और यह जहां यहाँ पे जो रहेगा वो शायद इस प्रकार से आएगा। इसका मतलब ये हो गया कि अवयवी कण एक दूसरे से चिपके हुए हैं। अच्छा जी, क्या यहाँ पे प्रत्येक अवयवी कण की जो त्रिज्या है वो समान है क्या? बिल्कुल समान है। तो आप देख पाएंगे यहाँ पे कि सर इसको यदि मैं बी को यदि मैं ए से मिला देता हूं, यदि मैं यहाँ पे बी को ए से मिला देता हूं तो आप देख पा रहे हैं कि सर मैंने बी को क्या कर दिया, ए से मिला दिया, ठीक है। तो आपके पास ऐसा कुछ डायग्राम नजर आएगा। कैसे? बी को आपने क्या किया, ए से मिलाया, सी यहाँ पर है और आपको पता ही है तो 90 डिग्री होता है ये वाला एंगल तो, ठीक है। क्यूब का हर एंगल कितना होने वाला है, 90 डिग्री, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल होने वाला है, वहां पे राइट एंगल होने वाला है। चलो जी, अब यदि मैं बात करता हूं यहाँ पे देखना अब सिर्फ आप इस पे ध्यान दीजिए, है ना। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सर बीसी की बात करें तो बीसी तो सर यहाँ पे क्या है, विमा है, तो विमा का मान तो कितना है यहाँ पे ए है। अच्छा सर एसी की बात कर रहे हैं, एसी भी विमा है तो उसका मान भी कितना है, ए है। अच्छा आप एक बात बताइए मुझे, यदि मैं यहाँ पे बी ए की लंबाई निकालता हूँ सीधी, ठीक है, यदि मैं बी ए की सीधी लंबाई निकालता हूँ तो आप बोलेंगे सर इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है, इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है, ये भी कितना होगा, आर होगा, और ये भी कितना होगा भाई मेरे, आर होगा। इसका मतलब हो गया कि sir R plus two R plus R बराबर कितना आ गया, फोर आर आ गया। यानी कि ऐसा बोला जा सकता है कि सर ए बी बराबर, यदि मैं बात करता हूं ए बी की, तो ए बी बराबर कितना आ जाएगा, तो आप बोलेंगे सर फोर आर यहाँ पे आ जाएगा। अच्छा जी, ए बी बराबर यदि फोर आर आ गया तो आप देखिए आगे, यदि मैं देखता हूं यहाँ पे कि ए बी सी ट्राइंगल को यदि मैं लेता हूं, ठीक है जी, यानी कि मैंने कौन सा ट्राइंगल ले लिया यहाँ पे, A B C right angle triangle ले लिया। अब उसमें आप क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, तो आप बोलेंगे सर कर्ण का होल स्क्वायर is equal to लंब का होल स्क्वायर प्लस आधार का होल स्क्वायर, ठीक है जी। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सर 90 डिग्री के सामने का क्या होता है भाई मेरे, कर्ण होता है, यानी कि ए बी क्या हो गया यहाँ पे, कर्ण हो गया, और बाकी दोनों भुजाएं क्या हो गई, आधार और लंब हो गई। जैसा कि आप, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि सर ए बी स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, तो आप बोलेंगे sir A C square plus B C square. अच्छा ए सी ए है, बी सी कितना है, ए है, तो A square plus A square और उसका रूट लेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, रूट टू ए। ये ए बी का मान आया। लेकिन थोड़ी देर पहले हमने एक और बात जानी थी कि सर ए बी का एक मान ये भी है, यानी फोर are जो रहेगा वो भी ए बी का मान रहेगा, ये भी ए बी का मान है, ये भी ए बी का मान है, यानी कि दोनों को हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे इक्वेट कर सकते हैं। जैसे ही हम दोनों को यहाँ पे इक्वेट किया तो आप देख पा रहे हैं कि सर ए का जो मान आएगा वो कितना आएगा, तो आप बोलेंगे सर फोर आर के नीचे कितना चला जाएगा, रूट टू, ठीक है जी। अब फोर को मैं कितना क्या लिख सकता हूँ, दो गुणा दो, और आर वैसा का वैसा रूट टू। अच्छा जी, अब इसी आ, आप यहाँ पे इस दो को यदि रूट टू से काटने वाले हैं तो ये कितनी बार कटेगा, तो आप बोलेंगे सर ये कितनी बार कट जाएगा, रूट टू टाइम्स, पक्की बात है। अच्छा तो ये कितना आ गया भाई मेरे यहाँ पे, टू रूट टू आर यहाँ पे ए का मान आ गया, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। अब जब ए का मान आ गया तो अब संकुलन क्षमता की तरफ आगे बढ़ते हैं। संकुलन क्षमता का जो फॉर्मूला है वह क्या होता है, तो आप बोलेंगे z into four by three pi r cube upon a cube into hundred, ठीक है जी। अच्छा आप यहाँ पे देख पाएंगे कि सर जो हम बात कर रहे हैं एफसीसी के लिए, वहां पे अवयवी कणों की संख्या कितनी आई थी, तो आप बोलेंगे सर चार आई थी, ठीक है। अच्छा अवयवी कणों की संख्या सर चार आई थी, तो आप एक काम कीजिए, z की जगह कितना रखिए, चार, four by three pi r cube, और ए की जगह पे आप कितना रख दिया यहाँ पे, टू रूट टू आर रख दिया आपने, ठीक है जी। यानी कि ए बराबर कितना आया था, टू रूट टू आर आया था। जैसे ही आपने यहाँ पे टू रूट टू आर लिखा तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि four into four by three pi r cube, उसमें तो कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन टू रूट टू का यदि मैं होल क्यूब करता हूं तो वह कितना आने वाला है, तो आप देखेंगे सर दो का करते हैं तो कितना आता है आठ, और रूट टू का करते हैं तो कितना आएगा, तो आप बोलेंगे sir two root two r cube वैसा का वैसा, आर क्यूब से आर क्यूब खत्म।
यानी कि जो एक यहाँ पे वेरिएबल चल रहा था उसकी वैल्यू हमने खत्म कर दी, यानी कि एक चर यहाँ पे खत्म हो गया। अब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या बचे हुए हैं, कॉन्स्टेंट्स बचे हुए हैं, उनको हम कैलकुलेट करके आराम से बड़े प्यार से यहाँ पे मान निकाल सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फोर वैसा का वैसा, फोर वैसा का वैसा, नीचे थ्री आएगा, आ गया। अच्छा पाई का मान कितना, तो आप बोलेंगे सर पाई का मान बाद में कितना रख देंगे, थ्री पॉइंट वन फोर रख देंगे, ठीक है जी। अच्छा नीचे कितना लिखा हुआ है, तो सर आठ लिखा हुआ है। अच्छा सर और कितना, टू वैसा का वैसा लिखा हुआ है और रूट टू वैसा का वैसा आपके सामने लिखा हुआ है। अब आप एक बार देखिए यहाँ पे कि सर मैं इसको यहाँ से काटना चाह रहा हूँ, ठीक है जी, यानी कि आप इसको दो को इससे काट सकते हैं, सिंप्लीफाई किया, कितना हुआ यहाँ पे, दो बार कटा। अच्छा चार को दो से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा यहाँ पे, आठ आएगा, तो आप इस आठ को इस आठ से भी उड़ा सकते हो, ठीक है जी। अब पाई का मान कितना रखा आपने यहाँ पे, थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है जी, थ्री पॉइंट वन फोर मान रखा, और नीचे कितना आएगा, तो आप बोलेंगे सर तीन बचा हुआ है, रूट टू बचा हुआ है, तीन, तीन वैसा का वैसा रूट टू का मान रख लीजिएगा, और यहाँ पे जो आपकी संकुलन क्षमता आएगी वो कितनी आ जाएगी, चौहत्तर प्रतिशत यहाँ पे आ जाएगी, यानी कि अप्रोक्स इसके आसपास आएगी, सेवेंटी फोर परसेंट मान लिया जाएगा, ठीक है। तो ये किसकी बात हो गई यहाँ पे, एफसीसी की संकुलन क्षमता के बारे में। जैसा कि आपको पता है बीसीसी में क्या होता है, कोनों पर तो अवयवी कण उपस्थित होता ही है, साथ में उस मात्रक कोष्ठिका के केंद्र पर भी उपस्थित होता है, जो क्या करता है, किसी भी मात्रक कोष्ठिका के साथ साझित नहीं होता है, उस पर सिर्फ उसी मात्रक कोष्ठिका का अधिकार होता है जिसके अंदर वो उपस्थित है, ठीक है जी। यदि हम यहाँ पे प्रभावी कणों की संख्या की बात करें तो वो कितनी आती थी, तो आप बोलेंगे सर वो दो आती थी, एक बटा आठ को एक से गुण आठ से गुणा करो क्योंकि ये कोनों वाले हैं, और इसकी यदि हम बात करते हैं तो ये क्या है, यहाँ पे केंद्र पर उपस्थित है, यानी कि दो यहाँ पे अवयवी कणों की प्रभावी संख्या आ जाती थी। अच्छा जी, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सर तीन यहाँ पे सर्कल बने हुए हैं, ये किस तरह से बने हुए हैं कि भाई यहाँ पे आठों कोनों पर अवयवी कण उपस्थित है, और जो बीच वाला अवयवी कण है वो कौन सा है, ये वाला है। तो आप एक काम करेंगे यहाँ पे, आप यदि एक काम करना चाहें तो यहाँ पे सर ये जो रहेंगे ना वो तो क्या रहेंगे, इनके केंद्र रहेंगे, किसके, अवयवी कणों के। यदि इनको बनाया जाए तो इस तरह के कुछ सर्कल बनने वाले हैं। अच्छा अब ये सर्कल क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक दूसरे से मैच कर रहे हैं, यानी कि एक दूसरे टच कर रहे हैं। अब यहाँ पे ये जो सर्कल्स है ना वो क्या है भाई, यहाँ पे इनकी त्रिज्या भी बराबर है, इन गोलों की त्रिज्या बराबर है। क्यों बराबर है, क्योंकि सर अवयवी कण सब बराबर रहेंगे, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर त्रिज्या बराबर नहीं लग रही, क्यों, ये बड़ा लग रहा है, ये छोटा लग रहा है, ये उससे ज्यादा छोटा लग रहा है। तो आप ऐसे देखो, कोई क्यूब रखा हुआ है, ठीक है, पास वाली चीज क्या होती है बड़ी नजर आती है, और पीछे वाली क्या होती है छोटी तो नजर आती है ना, ठीक है। ऐसे इस चीज को समझो। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि बी सी डी यहाँ पे एक ट्रायंगल ले रहा हूँ। अब बी सी डी ट्रायंगल पे आप देखेंगे कि सर मैंने क्या किया, जो क्यूब है ना उसके नीचे वाला जो तल है ना वो ले लिया। अब उसको यदि मैं अलग से दर्शाना चाहूँ तो इस तरह से दर्शा सकता हूँ। तो आप देखेंगे कि सर सी डी कितना है, तो आप बोलेंगे सी डी जो है ना वो क्या है, मात्रक कोष्ठिका की विमा है। अच्छा जी सर बी डी क्या है भाई, ये भी मात्रक कोष्ठिका की विमा है, तो सर दोनों ए होंगे, बिल्कुल सही बात है, दोनों क्या होंगे भाई मेरे यहाँ पे ए ए होंगे।
पक्की बात है। अच्छा जी, अब दोनों यदि ए है यहाँ पे तो आप देख पा रहे हैं कि सर दोनों यदि ए आ गए तो यहाँ पे सीधा सीधा पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगा। अब उसका पाइथागोरस थ्योरम में यदि हम पाइथागोरस थ्योरम की बात करते हैं तो क्या आता है, आप बोलेंगे सर कर्ण का होल स्क्वायर बराबर आधार का होल स्क्वायर प्लस लंब का होल स्क्वायर, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, बीसी का वैल्यू निकाल लेंगे, बीसी का मान निकल के आ जाएगा। और बीसी का मान कितना निकल के आएगा तो आप देखेंगे बीडी का स्क्वायर प्लस सीडी का स्क्वायर उसका स्क्वायर रूट, ठीक है जी। आप यहाँ पे देख पा, देख पा रहे हैं कि सर बीसी बराबर कितना आ गया, रूट टू है। अब आप एक काम कर रहे हो, यहाँ पे एबीसी ट्रायंगल को देखो, एबीसी ट्रायंगल कौन सा है, तो आप बोलेंगे सर ए बी सी, ये वाला ट्रायंगल है। अब यहाँ पे ये नब्बे डिग्री है, इसके सामने की भुजा ए बी क्या रहेगी, यहाँ पे कर्ण रहेगी, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या लग जाएगा मेरा कि ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर बराबर क्या होगा भाई मेरे यहाँ पे बी सी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। आप इसको ऐसे देखिए, यदि इसकी बात की जाए तो इस तरह से हो जाएगा ये, ठीक है। यहाँ पे सी है, यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, तो ये क्या हो गया, ये कर्ण हो गया, इसको आधार मान लो, इसको आप लंब मान सकते हो, ठीक है जी। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि सर बीसी की, बीसी कौन सा है भाई यहाँ पे, इसकी वैल्यू मुझे पता है कैसे, अभी थोड़ी देर पहले तो मैंने बीसी निकाला था कितना, रूट टू है। और यहाँ पे यदि मैं बात करना चाहूँ किसकी, आ, सर एसी की, तो एसी क्या है, एसी तो सर विमा है, तो एसी को तो मैं क्या लिख लूंगा यहाँ पे, ए लिख लूंगा। अब जैसे ही इसको सॉल्व करता हूँ तो यहाँ पे ए बी बराबर कितना आ गया, तो आप देखेंगे ए बी बराबर कितना आता है भाई मेरे यहाँ पे रूट रूट थ्री ए। अच्छा रूट थ्री ए आ गया। आपने थोड़ी देर पहले एक और चीज देखी थी कि सर ये गोले जो है ना वो बिल्कुल एक दूसरे से चिपके हुए हैं। तो आप एक चीज यहाँ पे देखो कि सर इसकी त्रिज्या कितनी होगी, तो आप बोलोगे सर आर होगी। इसकी त्रिज्या, ये पूरा का पूरा व्यास कितना होगा, तो आप बोलोगे टू are. अच्छा ये कितना होगा, तो आप बोलोगे आर, यानी क्या हो गया R plus two R plus R, बोले तो कितना आ गया यहाँ पे फोर are आ गया। किसकी यहाँ पे लंबाई आ गई, तो आप बोलेंगे सर भुजा ए बी की लंबाई कितनी आ गई यहाँ पे फोर are आ गई। और वही हमने यहाँ पे भी थोड़ी देर पहले भी निकाली थी, वही कितनी आई थी, रूट थ्री ए आई थी। अब आप एक काम कीजिए, इन दोनों को बराबर कर देंगे तो वहां पे आपको जैसा कि हमें पता है ए का मान निकालना होता है, ए का मान कितना निकल जाएगा four by root three R, ठीक है जी। अब यहाँ पे बात की जाए परसेंटेज पैकिंग एफिशिएंसी यानी कि संकुलन क्षमता की, तो फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलेंगे सर जेड गुणा four by three four pi R cube upon A cube गुणा सौ। अच्छा जी, जेड की वैल्यू कितनी, तो आप बोलेंगे सर दो आती है, four by three pi R cube नीचे ये आएगा पूरा का पूरा, और ये किसका मान है, तो आप बोलेंगे सर ये ए का मान है, ठीक है। अब इसको यदि हम आगे सोल्व करते हैं तो कितना आने वाला है, दो, देखो यहाँ पे दो गुणा चार गुणा थ्री पॉइंट वन फोर गुणा आर क्यूब, ठीक है, तीन नीचे जाएगा और यहाँ पे रूट थ्री का क्यूब, रूट थ्री का होल क्यूब होकर के कितना आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, ठीक है। वो कितना हो जाएगा यहाँ पे थ्री रूट थ्री हो जाएगा, आर ऐसा आर क्यूब वैसा का वैसा। अच्छा इसको देखो आप चार का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, तो आप बोलेंगे सर चौसठ आएगा, तो क्या यहाँ पे सिक्सटी फोर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। अच्छा जी सर ये थ्री, ये वाला जो थ्री है वो कहाँ गया, तो ये वाला थ्री नीचे आकर के भाई मेरे यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब आप देखेंगे यहाँ पे आर क्यूब से तो आर क्यूब खत्म हो गया, ठीक है। अच्छा जी यहाँ पे यदि बात की जाए चार और दो कितना होता है, यहाँ पे आठ होता है, आठ को यदि चौंसठ से काटेंगे तो कितनी बार कटेगा? ये आठ बार कट जाएगा। पक्की बात है। और गुणा सौ हो रहा है और इसको यदि आप सोल्व करते हैं और अच्छे तरीके से इसको वीडियो पोस्ट कीजिए, फिर इसको सोल्व कीजिए, आपका जो आंसर आने वाला है वो कितना आएगा? सिक्सटी एट परसेंट अप्रोक्स आएगा। ठीक है, यानी कि लगभग आपका सिक्सटी एट परसेंट इसका वैल्यू आ जाएगा। पक्की बात है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि तीनों की, तीनों मात्रक कोष्टिकाओं की हमने क्या निकाल ली? संकुलन क्षमता निकाल ली। ठीक है जी। तो अब अगली क्लास में हम बात करेंगे यहाँ पे एकक कोष्टिका के घनत्व के बारे में, डेंसिटी के बारे में, क्योंकि हमें यहाँ पे जब आयत, आयतन पता है, ठीक है जी, अवयवी कौन कौन से वाले हैं, तो हम यहाँ पे सीधा सीधा घनत्व निकाल लेंगे। पक्की बात है। चलो जी, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। जुड़े रहिए मिशन ज्ञान के साथ में। धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा 11 में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत विषय में भूगोल की शाखाएँ व कक्षा 12 में इंग्लिश विषय में डीप वाटर भाग तीन, रसायन विज्ञान विषय में संकुलन क्षमता एफसीसी, संकुलन क्षमता बीसीसी। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में अर्थशास्त्र विषय में निर्धनता, गरीबी की अवधारणा व कक्षा 12 में लेखाशास्त्र विषय में बंद साझेदारी बही खातों में समायोजन व हिंदी विषय में कुंवर नारायण भाग दो।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.